जैहिन सात्यों स्वागत है आपका Self Study Classes विस्वमित जैन यूटूब चैनल में दोस्तो हिंदी की फ़नी ट्रिक लेकर के फिर से आ गए हैं रोज साड़े नौ वजे आपकी फ़नी ट्रिक वीडियो होता है हिंदी साहत है ना हिंदी साहत को हम पढ़ते हैं महत्पूर्ण रचना है महत्पूर्ण प्रशनों को ट्रिक के माध्यम से आद करने का प्रयास करते हैं आप Net Exam की तयारी कर रहे हैं जे रेफ, पीजी टी, टीजी टी या फिर किसी भी प्रदेश की टेट एकजाम की तैयारी कर रहे हैं और उसमें हिंदी साहत पूचा जाता है तो यह वीडियो दोस्तो आपके लिए है चैनल को सब्सकाइब जरूर करेंगे, आपको सिर्फ वीडियो देखना है, कुछ भी कर नहीं करना है सारी की सारी जोग, जितने भी प्रशन लेकर के आएंगे, सारी की सारी याद हो जाएंगे अब आपको दोस्तो दो सेकर्ड दिये जाते हैं और प्रशन का उत्तर बताना है कि स्री संपरदाई की स्थापना किस ने की थी, जी हाँ दोस्तो, दो सेकर्ड में आप अपने उत्तर का चैन करें जब तक मैं आपको बता देता हूँ कि पुष्टी मार की प्रवर्टा कोन थे, बल्लबाचार है ना, सरहपा की एक रचना है दोहा कोस, ठीक है, है ना, सभी को पता है, दोहा कोस है सरहपा की रचना और आपका उत्तर हो जाता है स्री संपर्दाई की क्या हो जाता है, रामा नुजाचार है ना, रामा नुजाचार बिसिस्ट्या दोयतवाद के रामानुजाचार ठीक है बैस्णाव आचार थे इन्होंने बैस्णाव धर्म का क्या किया पर चार परसार किया रामानुजाचार ने ठीक है यह चीज याद रखनी है दोस्तों आपको बताना है प्रबंद चिंतामणी के रचनाकार कौन है और दोस्तो आपको पता है कि हमारे देस में बिभिय्ण प्रिकार के मेरु यानी परवत हैं है ना परवत सिकर है चिंता करना है मैं और उनका प्रबंद करना है तो प्रबंद चिंता मनी की रचना कार कौन होंगे मेरू तूंग ठीक है याद रखेंगे आनम्मर आपका बिल्कुस सही है रोडा कभी की एक रचना है कौनसी राउल बेल राउल बेल है दोस्तों सिलांकित किर्ती मानी जाती है सिलांकित किर्ती ठीक है तो इसको याद रख लेना है रावल वेल की रोड़ा कभी की रावल वेल सिलांकित किर्ती माने जाती है ठीक है अंगला देखते हैं दोस्तों अंगला जो अपना प्रस्ण है वो क्या है उसको देखते हैं प्रतिविराज रासो की रचना बिधान में स चंद्रबर्दाई हिंदी के पर्ता माहा कभी है चंद्रबर्दाई प्रथिविराज रासो में 59 सर्ग है उसमें जो सर्ग है सर्ग को क्या कहा जाता है, समाइ कहा जाता है यह चीज़ आपको पता है आदी काल में अगर पूछा जाता है कि छंदों का जय गर किसी कहा जाता है तो प्रतिवीराज रासो को कहा जाता है अब प्रतिवीराज रासो के प्रमाने को होने पर संदिग्द है बिविन लोगों ने बिविन बिद्वानों ने अलग-अलग मत प्रिगट किये हैं यहां पर पूचा है कि सरवाद एक बिबादा इस पक्ष कौन सा है तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा इसकी एतिहा सिक्ता और आपको पता है दोस्तों कि प्रतिवी की एतिहा सिक्ता पर भी बिबाद है कोई कहता है कि इस प्रतिवी की इस रष्टी करता विश्णू जी ह कोई कहता है विग ज्यान कहता है कि बिग बैंग से दान्द के द्वारा प्रतिवी एक क्या थी आग कप, गोला थी, पिंड थी उसके फटने से विभिन ने ग्रह बने प्रतिवी का नर्माढ हुआ तो प्रतिवी की ahtihaa सिक्ता पर क्या है बिवाद है अंगला question बताना दोस्तो बीसल देव रासो का काब रूप क्या है सबसे पहले तो यह पात होनी पता होनी चाहिए कि जो बीसल देव रासो काब है वो किसका है नरपती नाल का है किसका है नरपती नाल का है ठीक है अब इसके काब रूप क्या है दो सेकंड में आपको बताना है दोस्तो तो आपको पता है न दोस्तो कि यहाँ पर क्या आ रहा है देव और बीस तो बीस देव आपने पता होगा हम बीसों देव के गीत गाते हैं बीसों देवों की हम क्या करते हैं पूझा करते हैं otherwise दोस्तो आपको पता है यह अज्मीर की सासक के संबन सम्मंदित है ठीक है अजमिर के सासक्ते बिग्रह राज लिख रखने ना है वीसल द्वरास के नायक कौन है अगर पूछा जाय तो बिग्रह राज है और इस रंगारेक रचना मानी जाती है वीसल द्व्रास हो एचीज भी आपको याद रखनी है ठीक है अंगला देखो हैं पंडलों क्या करते हैं अपनी भबूती लगाई मुँं में है ना सब जगा चीकाई का लगाया भबूती लगाया और भगवान के पास पहुंच गए और पुस्प चलाने क्या चलाने पुस्प चलाने तो अप ब्रंस का भवूती किसे कहा जाएगा भवूती से भवूती लगा लो आप तो किसे कहा जाएगा पुस्प दंत को क्योंकि हम भवूती अभूती लगा कर कहा पहुंचे पुस्प चलाने पहुंच तो पुस्पदंत जी आपको पता होगा दोस्तो ये अपने आपको क्या मानते थे अभिमान मेरू मानते थे इन्होंने अपने आपको अभिमान मेरू की उपादी दी थी इनका एक ग्रंत है महापुराण है ना पुस्पदंत जी का वो भी आपको याद रखना है ठीके और है ना और स्वयंबू को हिंदी का प्रथम कभी किसने माना है तो वो माना है किसने राम कुमार बर्मा ने ये चीज भी आपको याद रखनी है ठीक है राम कुमार बर्मा और सरहपा की बारे में तो मैंने आपको बताया था कि सरहपा की जो रचना है ये कौनसी है दोहा को से है सरहपा मैंने आपको कई बार बताया है कि आपक कभी बोलोगे कि सर दोहा सुनाओ, सर दोहा सुनाओ, तो मैं बोई वाला सुनाओ, तो सर दोहा सुनाओ तो दोहा को सरहपा सर सिफ है ना और राम सेंग की कौन सी है पाहोड दोहा ठीक है तो याद रखना है अंगला बताना ध्यान मंजरी के रचेता कौन है दोस्तो ध्यान मंजरी के रचेता बताना अग्रदास है नाबादास है कुंबन दास है या फिर सूरदास तो आपका बिल्कु सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तो मैं बोल रहा हूँ कि आप पढ़ाई कर रहे हो और आपका ध्यान अग्र कहीं नहीं जाना चाहिए सिर्फ पढ़ाई पर जाना चाहिए वीडियो पर जाना चाहिए अगर आपको आपका ध्यान नहीं जाना चाहिए तो ध्यान-मंजरी के रिचेता कौन होंगे क्योंकि ध्यान कहानी जाना चाहिए अगर, तो अगरदास ठीक है नावादास के गुरु कभी-कभी पूंचा जाता है तो अगरदास ठीक है कुम्बन दास के गुरू पूँचे जाते हैं तो बल्लबाचार सुर्दास जी के गुरू पूँचे जाते हैं तो बल्लबाचार इनको याद रखेंगे नावा दास के गुरू अग्रदास नावा दास की एक रचना है कौनसी भाक्तमाल कौन सी है भाकतमाल ये भी आपको याद रखनी है ठीक है आंगे देखते हैं हनुमान नाटक की रचेता कौन है दोस्तों मैंने एक चित्र आपको दिया है हनुमान जी के दर्सन करें और फिर हनुमान नाटक की रचेता बताएं कौन हो सकते हैं मैंने ये चित्र क्यों दिया है इसलिए दिया है कि हनुमान जी अपना सीना हिर्दाय फाड़कर देखा रहा है हिर्दाय फाड़कर देखा रहे हैं और बोले कि मेरे हिर्दाय में देख लो सीता और राम ब्राजमार रहते हैं मेरे हिर्दाय को फाड़कर देख लो सीता और राम ब्राजमार रहते हैं तो हनुमान नाटक के रचेता कौन होंगे हिर्दाय राम क्योंकि हनुमान के हिर्दाय में कौन होते हैं राम होते हैं हिर्दाय राम तो आनम्मर आपका बिल्कुत सही हो जाएगा अब कभी भी आपसे पूछा जाएगा हनुमान नाटक के रचेता कौन है तो हनुमान की बात यह बोले हिर्दाए राम, हनुमान तो हिर्दाए में राम को रखते हैं, ठीक है, तो आ नम्मर आपका बिल्कुश सही हो जाएगा, अंगला बताना है दोस्तो बरबी रामाइड के रेचेता को ने, बरबी रामाइड, चार बिकल्प है, चार में से चैन करना, दो सेकंड आप क्या इसको, हम कोई भी चीज पांच लाइण लिख देते हैं, पांच लाइण अगर कोई अच्छी-ची पंक्तियां लिख दी, कभीता लिख दी, तो हम बार-बार पढ़ते रहते उसी को, तो तुल्सी दास ने इतना बड़ा महाकाब लखा, यह बार-बार नहीं पढ़ें बरबे रामाण, याद रखना, तुल्सी दास जी, राम काब धारा की पता है आपको, स्रेश्ट कभी मान जाते हैं, हैना, जान की मंगल, हैना, बरबे रामाण, और भी बहुत सारी इनकी रचना हैं, राम स्रित मानस, ठीक है, बिनय पत्री का, कश्न गीता वली, इस सारी की सारी रचना याद करना है, तुल्सी दास जी की, रिक से में आपको याद करवाएंगे एक बाद, हैना, अग्रदास की हमने पढ़ी थी, कौनसी, ध्यान मंजरी पढ़ ली थी, और अग्रदास, जो गुरू हैं, अग्रदास, वो किसकी हैं, नाबादास के हैं, ठीक है, प् महानाटक, हम बोल देते ना, कि रामाण हमारे क्या हैं, प्राण हैं, रामाण हमारी प्राण हैं, तो रामाण महानाटक की रचिता कौन होंगे, प्राण चंद चोहान, और पुस्पदंत की बारे में तो आपको पता दिया है, दोस्तों, कि इन्हें भाववूती, तो ये चीज भी आपको याद करनी है और बरबेर बर रामान किसने पड़ी थी तुलुकृष दास ने तो बरबेर रामान की तुलुकृष हो जाएंगे ठीक है गोल हो गए आपने पूछा कि जबाहर कहा गए तो बोले हंस जबाहर खा गया हंस जबाहर खा गया क्यों खा गया हमें विश्वास नहीं है बोले कसम से कसम से हंस जबाहर खाए गया तो कसम से तो कासिम सा है हंस क्या खा गया जबाहर खा गया तो कासिम सा है कि हंस जबाहर है नूर मोहमत की अनुराग वासुरी है ना सेक नभी की ज्यान दीप, उसमान की चित्रावली आपको रचना याद करना है, याद करवा देंगे सीताइन की रचनाकार कौन है दोस्तु, सीताइन, अब यहाँ पर आया है सीता और दो सेकंड आपको बताना है, और ये भी बता दे कि सीता जी किसकी प्रिया थी किसकी थी राम की प्रिया थी और उनकी सरण में रहती थी बोले हमें आपकी सरण मिल जाए इससे अच्छा और कुछ नहीं हो सकता मेरे लिए तो सीता यन किसकी रचना होगी राम प्रिया राम की प्रिया कौन थी सीता जी थी इसलिए सीता जी रा राम प्रिया सरनदास, राम प्रिया सरनदास की रिचना है, सीतायन, कभी नहीं भूलोगे अब आप, है ना, इस प्रकार से यात करना है, है ना, तो बताना है दोस्तों भक्ति आंदोलन को, इसायत की देन किसने कहा है, इसायत आप समझते हो, इस, इस बोल दो आप तो इसको, इस बोल दो की इस की देन इस मतलब इस्वर की देन है वो तो भक्ती तो आप लोग बोलते हैं आपने कई लोगों के मुह से सुनी होगी कि हम तो इस्वर के क्या है सन्तान है हम तो इस्वर के सन है हम तो इस्वर के पुत्र है है ना, तो आपको जो भक्ती मिलेगी, वो कहां से मिलेगी, इस्वर से ही मिलेगी, कि नहीं मिलेगी, मिलेगी, जब आप इस्वर के सन हो, तो भक्ती भी आपको इस्वर से ही मिलेगी, तो भक्ती आंदुलन को इसायत की देन किसने माना है, इस ने ही देन, इस ने ही दिया है, तो कुन मानेंगे उनके सन मानेंगे वहना किसके इस्वर के सन इस्वर के सन ने भक्ति आंदुलन को इसकी देन मानी है तो सन यानी गिरियर सन याद रख लिना है सबी लोग और आपको पता है कि जनता की चित्वर्तियों की नरासा की भावना से रामचंदर सुकले ने माना है हजारी परसाद दुवेदी ने क्या माना कि ये तो स्वभावक होना ही था है ना और आक्र मुस्लिम आक्रमन भी ना हुए होते रामचंद सुकले ने कहा था कि मुस्लिम आक्रमन के कारण जनता की चित्विर्ती से भक्ति आंदुलन का उदय हुआ है ना हजारी परसाद दुवेदी ने इसका स्वभावेक माना है कि ये तो स्वभावेक रूप से इसका उदय हो ना ही था इस परकार से आपको याद रखना है अंगला बताना है दोस्तो भक्ति काल को स्वर्ण योग किस ने कहा है स्वर्ण काल यहाँ पर स्वर्ण काल और स्वर्ण योग आपको देखना है दोस्तो स्वर्ण काल किस ने कहा है तो आपका राइट अंसर क्या हो जाएगा काल की बात जब आती है काल की तो आपको याद रख लेना है कि गिरियर सन है ना गेरों का स्वर्ण हमें कैसा लगता है काल की तरह लगता है और खुद का स्वर्ण हमें सुन्दर लगता है है ना खुद का स्वर्ण हमें स्वर्ण योग लगने लगता है सुन्दर लगने लग तो याद रखना इधर से दोस्तो स्वर्ण काल कहा गिरियर सन ने और अगर आप से कभी पूंचा जाए कि स्वर्ण योग किस ने कहा तो स्वर्ण योग किस ने कहा स्वर्ण योग स्याम सुंदर दास ने कहा क्योंकि जो स्वर्ण योग है वो सुंदर होगा काल होगा जो तो काल की तरह देखेंगे गेरों के स्वरण को ठीक है हजारी प्रसाद दुवेदी ने भक्तिकाल को लोक जागरण कहा क्या कहा लोक जागरण इसको भी आपको याद रखना है और दोस्तों राम चंद्र सुकले ने क्या कहा इन्होंने भक्तिकाल कहा ठीक है ये चीज आपसे कभ रखनी है और कभी आप से पूचा जाए स्वर्ण योग किस ने कहा और ओफसन में स्याम सुंदर ना हो तो गरियर्शन लगा देना ठीक है याद रखना अगला बताना दोस्तों आलबार सब्द का अर्थ क्या होता है आपको पता है कि आलबार भक्तों की संक्या कितनी मानी अब आलबार सब्द का अर्थ बताना है दोस्तों क्या होता है आप लोग के लिए में एक छोटी सी हिंट दे रहा हूँ कि आप जितनी बार भी आलबार टिर्की वीडियो देखते हो और आप क्या हो जाते हो मगन हो जाते हो तो आलबार सब्द का अर्थ क्या होता है मगन हो है ना बोले सर में तो आलबार आपका ट्री की वीडियो देखता हूं और मगन हो जाता हूं है ना तो मगन होना आलबार कार्थ होता है उलारबार भक्तों की संक्याती 12 डाक्टर हजारी पिरसाथ दोवेदी ने सूपी काबधारा की प्रिथम रचना के सेमाना है सूपी बहुत ही बढ़िया प्रस्ण हैं दोस्तों यहां से आपके बहुत सारी प्रस्ण कबर होने वाले हैं अब आपको बताना है कि हजारी पिरसाथ दोवेदी ने बताना है तो चार बेकलबें दो सेकेंड में आप अपने उत्तर के चेन करेंगे तो एक क्रम से दिया है बिलकु करवाया था कि इस्वर की कथा सत्त होती है और इस कथा को हम एक बार नहीं कितने बार पढ़ेंगे हजार बार पढ़ेंगे कितने बार पढ़ेंगे हजार बार पढ़ेंगे तो हजारी पिरसाद दुबेदी सूपी कापधारा की प्रतम रचना किसे मानेंगे किसे मानेंगे इ इस्वर दास्क्रत सत्वती कफा को क्योंकि इस्वर की कफा सत्व हुती है और सत्व कफा को हम हजार बार पढ़ेंगे तो इसको याद रखेंगे असायत क्रत हंसा वली जिसका रचना काल 2370 है ठीके मुल्ला दाउत की चंदायन 1389 इसका रचना काल है इस्त्वरदास करत सत्वती कता 1501 इसका रचना काल है कुतुबन करत मिर्गाबती 1503 इसका रचना काल है एक क्वेस्चन वर पूछा जाता है दोस्तो रामचंदर सुकल ने सूपी कापधारा की प्रतम रचना किसे माना है तो मिर्गाबती को माना है मिर्गाबती को माना है और प्रतम कभी माना है कुतुबन को तो ये चीज आपको याद रखनी है जिसका रचना काल क्या है 1503 है अब एक क्रमबद में अगर कभी पूछा जाए तो पहले हसलिया करो पहले हसो फिर चांद को देखो पहले हसो फि पर चांद को देखो सत्य बति क था और म्रगावती ठीक है इस परकार से मैं आपको जो आपकी करम बद्ध है ना तो वो इस परकार से आत करभा देंगे करम बद्ध वाले जょुब आपकी रचना है जो कभी कभी है, उनको कुरवाएंगे, दिक्कत नहीं करना है. छिताई बारता कि रचनाकार कौन है, छिताई बारता. दोश्तों, यहां पर क्या आए ताई, और सभी के घर में ताई होती हैं, बोले, हमाई ताई बहुत अच्छी है, और आम गया है तो बहुत अच्छी है, नारायन जी की है ना तो नारायन नारायन वो नारायन की कथा सुनाती है ताई तो छेता इबारता की रचना कार कौन होगी नारायन दास ठीक है सत्रबती कथा इस्वर दास की है तुलशी दास की हमने पढ़ लिए थी रामश्रित मानस है ना पंदरा सु चुहुत्तर इसका र बता दिया कि रामायण हमारी क्या है प्राण है रामायण हमारी प्राण है तो रामायण महानाटक की रेचना कार कौन होगे प्राण है तो प्राण चंद चोहान है ना रामायण हमारी क्या है प्राण तो प्राण चंद चोहान एल्टी ग्रेड है ना मैं पूछा गया था यह क रचना और चुरआसी वैश्णाओं की बारता और एंको भी आपको ियाद रखना दोस्तों आंगे पूचा जाता है स्यामसगाई की रचनाकार कोण है स्यामसगाई और जल्दी से बताना है स्याम जी के जो बाबा थे वो कौन थे नंद बाबा आप लोग बोलते हैं नंद बाबा ने बोला कि स्याम अब क्या हो गए बड़े हो गए हैं अब इनकी क्या कर दी जाए सगाई कर दी जाए किसने सोचा नंद बाबा ने तो नंद बाबा ने स्याम की मुझरी अनिकार्थ मंजरी भी इनी की है। थीक है। हिंदी साहथ recipe का अधिकाल हिंदी साहथ का उद्वा और विकास यह सभी 12 पर साथ दुबेडी जी के ग्रंथ है राम चंद्र सुक्ली जी का हैं इनको तु याद करेंगे तुल्ची दास को काली काल का जो बालमी की कहा है वो किसने कहा है बालमी की बताना है दोस्तों काली काल का बालमी की किसने कहा है जल्दी बताओ काली काल का बालमी की किसने कहा है तो आपको पता है दोस्तों कि हम बोलते हैं काल आ गया काल आ गया काल आ गया तो काल कहां से आता तो किये भगवान काल आ जाता मुझे तो उठा लेता है ना तो काल कहां से आएगा नब से आएगा तो कली काल काल का बालमी की किसे कहा जाएगा किसने कहा है तो नावा दास ने नब से आएगा काल है तो कली काल का बालमी की नावा दास ने कहा है किसे तुलसी दास को ठीक है याद करना है अंगला देख लेते हैं दोस्तो तुलशी दास को चलता फिरता तुलसी तरू किसने कहा है तुलसी तरू और तुलसी तरू की बात हो रही है दोस्तो पौधे की बात हो रही है है ना और इसलिए इन्हें तुलसी तरू कहा गया कि तुलसी इतना पवित्र पौध माना जाता है और आपको पता है कि 24 गंटे आपको ऑक्सिजन प्रदान करता है दिन रात ऑक्सिजन प्रदान करता है तुलसी और पीपल के ब्रक्ष है ना बहुत ही पवित्र माना जाता है और तुलसी के जैसी सरस्वती थी किसमें तुलसी दास में तुलसी तरू और तुलसी के पास जाएगा इसे मदु सूदन सरस्वती ने तुलची दास को चलता फिरता तुलची तरू को हैं वह बढ़िया होते की नहीं होते जल्दी बताओं भक्त भगवान की प्रिये होते हैं इसलिए भक्त माल के टीका कार कौन होगे प्रियादास कौन होगे प्रियादास होगे तो आनम्मर आपको याद रख लेना क्योंकि भक्त भगवान की प्रिये होते हैं तो प्रियादास ठीक है अग्रदा इसका रचनाकाल है तो इसको भी आपको याद रखना है ठीक है अब दोस्तों आपको एक चेलेंज प्रस्ण दिया जाता है कि बिनाय पत्रिका की भासा क्या है आपको कमेंट में इसका उत्तर बताना है बिनाय पत्रिका की भासा क्या है अब दी भोजपूरी ब्रज या फिर म तो चित्र लेका किसकी है भगबती चर्ण बर्मा की हमने कैसे इसको याद किया था कि हमें जो हम पुस्तक पढ़ते हैं जो हम प्रजिस्टर में पढ़ते हैं जो नोट्स पढ़ते हैं सबसे पहले प्रश्ट पर हमें चित्र बनाना है किसका भगबती का भगबती का बनाओग भी आपका test होता है है न विश्तरे तद्धन करते हैं पर चलते हैं सबुए साड़े नौ बज़े और रात्त्री नौ बज़े तो इन जरूर देखें इनको हिंदी व्याकरन की आपकी आट बज़े कलास होती है तो उसको देखें वीडियो को लाइक करें जो भी अभी टेलिग्राम ग्रूप से नहीं जुड़े वो टेलिग्राम से जुड़ जाएं टेलिग्राम से जुड़ने के लिए आपको सर्च करना है टेलिग्राम पर IAS study trick और जोईन हो जाना है टीक है और दोस्तो WhatsApp नमबर वाट्स अप ग्रूप है अपना 9098609291 यह WhatsApp नमबर है यह WhatsApp ग्रूप में आपको जुड़ सकते हैं इस पर मैसेज करेंगी तो वाट्स अप ग्रूप की आपको लिंक मिल जाएगी तो आप वाट्स अप ग्रूप से जुड़ सकते हो Instagram में आपको सर्च करना है Self History Classes समिजन ठीक है और Facebook पे आपको समिजन सर्च करना है और वीडियो को लाइक करके Share अवस्थ करना है वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यन से अवस्थ बताना है और Share जरूर करना है Like तो सभी लोग करेंगे जैहिन